हाल ही के दिनों में मेघालय से 11 विधायक कांग्रेस पार्टी छोड़कर तृणमूल कांग्रेस में शामिल हुए हैं। कुछ समय से तृणमूल कांग्रेस ये प्रयास कर रही है कि अलग अलग राज्यों में वो अपना संगठन बनाए और उसका परिणाम रहा कि गोवा से भी कुछ नेता दूसरी पार्टियाँ छोड़ तृणमूल कांग्रेस में शामिल हुए हैं। इस साल 2021 मार्च के महीने में तृणमूल कांग्रेस को पश्चिम बंगाल में विधानसभा के चुनाव में एक बहुत बड़ी सफलता प्राप्त हुई, जिसके बाद तृणमूल कांग्रेस गदगद है और ये प्रयासों में लगी हुई है कि अलग अलग राज्यों में उनकी पार्टी की पहचान बनाई जाए और इसको लेकर के उनकी पार्टी में जो राजनीतिक सलाहकार जिन्होंने प्रशांत किशोर को रखा है, उनकी भी राय ली जा रही है ताकि पार्टी को अलग अलग राज्यों में मजबूत किया जाए। ये कैसे मुमकिन हो सकता है जबकि भारतीय जनता पार्टी का अपना एक जनाधार है और भारतीय जनता पार्टी के जनाधार और उनका जो वोट है उसको हासिल करना, उसको प्राप्त करना तृणमूल कांग्रेस के लिए उतना आसान नहीं है। अगर तृणमूल कांग्रेस को कहीं से वोट आ सकता है तो वो कांग्रेस से ही आ सकता है। अगर कांग्रेस कमज़ोर होगी तभी तृणमूल कांग्रेस को लगता है कि वो मजबूत हो सकती है। तो वहीं देखना ये है कि जब 2021 मार्च के महीने में पश्चिम बंगाल के विधानसभा चुनाव हुए तो कहा गया कि भारतीय जनता पार्टी को एक बहुत बड़ी पराजय मिल गई है, लेकिन हकीकत इसके खिलाफ है, हकीकत इसके बरक्स है। जबकि भारतीय जनता पार्टी का पश्चिम बंगाल में कोई खासा जनाधार नहीं था, बल्कि 2014 के लोकसभा चुनाव के बाद भारतीय जनता पार्टी ने वहां पर अपने प्रदर्शन में सुधार किया है। 2014 में दो लोकसभा के सांसद वहां से जीत करके आए भारतीय जनता पार्टी के। उससे पहले सिर्फ दार्जिलिंग से, वो भी एक अलग राज्य की जहां मांग होती थी, वहां पर भारतीय जनता पार्टी दार्जिलिंग से सफलता प्राप्त करती थी। 2014 में दो लोकसभा के सांसद जीते। फिर जब 2016 में पश्चिम बंगाल में विधानसभा के चुनाव हुए तो भारतीय जनता पार्टी के मात्र तीन विधायक थे। इन तीन विधायकों से 2021 में भारतीय जनता पार्टी ने पश्चिम बंगाल में 77 विधायक जीते हैं। तो वहीं 2019 के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को 19 लोकसभा की सीटें प्राप्त हुई और उनका वोट प्रतिशत 40 प्रतिशत था, जो बहुत बढ़ चुका था और ये भारतीय जनता पार्टी को एहसास दिलाने लगा था कि वो सत्ता में पश्चिम बंगाल में आ सकते हैं। आज भारतीय जनता पार्टी पश्चिम बंगाल में इतनी मजबूत हो चुकी है कि वो खुद अपना एक राज्यसभा का सांसद वहां से चुन करके भिजा सकती है। तो ये कहना है कि भारतीय जनता पार्टी को वहां बहुत बड़ी हार हुई है, ऐसा कतई नहीं है। और जहां तक बात अब तृणमूल कांग्रेस के अलग-अलग राज्यों में अपने पैर जमाने की है, तो ये देखना बहुत आवश्यक है कि 2021 मार्च के इस महीने में जब विधानसभा के चुनाव पश्चिम बंगाल में हुए और वहाँ तृणमूल को सफलता प्राप्त हुई, उसके बाद उनकी महत्वाकांक्षाएँ बढ़ गई। अब वो नेशनल होना चाहते हैं, राष्ट्रीय स्तर की पार्टी बनना चाहते हैं और कहीं ना कहीं mamtabanerjee को भी 2024 के प्रधानमंत्री उम्मीदवार की हैसियत से वो पार्टी में अभी से प्रोजेक्ट करना शुरू कर चुके हैं कि अगर भाजपा और राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन को पर्याप्त संख्या नहीं मिल पाती तो ऐसी परिस्थिति में mamtabanerjee ही प्रधानमंत्री पद के लिए एक विकल्प होंगी। इस तरह की बातें भी कही जाने लगी हैं। जब कभी किसी राज्य में किसी नेता को सफलता प्राप्त हुई है, बड़ी सफलता प्राप्त हुई है, उसके बाद इस तरह की बातें कई बार पहले भी कही जा चुकी है। जब 2007 में mayawati और बहुजन समाज पार्टी को एक बड़ी संख्या में वहां पर उत्तर प्रदेश में का सफलता प्राप्त हुई थी, बसपा को अपने बलबूते पर बहुमत प्राप्त हुआ था और कुमारी mayawati वहां से मुख्यमंत्री बनी थी, तब भी बसपा की ओर से कहा जा रहा था कि बस अब अगली प्रधानमंत्री की उम्मीदवार तो mayawati ही होंगी, क्योंकि mayawati ने एक बहुत बड़ी उत्तर प्रदेश में सफलता प्राप्त कर ली है, बहुजन समाज पार्टी को एक बड़ी सफलता प्राप्त हो चुकी है, अब mayawati ही प्रधानमंत्री पद की प्रबल दावेदार है, इस तरह की बात कही गई। फिर nitishkumar का भी एक समय आया जब nitishkumar को कहा गया कि he is a prime ministerial material है, उनके अंदर वो खूबियां हैं प्रधानमंत्री बनने की, इस तरह की बातें nitishkumar को लेकर भी कही गई। जब nitishkumar ने एक से दो, दो से तीन बार चुनाव जीता और वहाँ वो बिहार में मुख्यमंत्री बने। फिर उसके बाद sharadpawar को लेकर भी ये बात देखने में आई कि sharadpawar भी कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री बनना चाहते थे, लेकिन उनकी ये ख्वाहिश कभी पूरी ना हो सकी, तो जिसके चलते वो कांग्रेस पार्टी भी छोड़े और राष्ट्रीय जनतांत्रिक गढ़, फिर उसके बाद अपनी party NCP, Nationalist Congress Party, Rashtrawadi Congress Party उन्होंने बनाई और महाराष्ट्र में उन्होंने उन्हें कुछ हद तक सफलता भी प्राप्त हुई। उन्होंने कांग्रेस पार्टी उस समय छोड़ी जब सोनिया गांधी को कांग्रेस पार्टी की कमान दी गई थी। फिर उसके बाद एक समय ऐसा भी था जब उन्नीस सौ बयानवे में से पहले जब मुलायम सिंह यादव ने समाजवादी पार्टी का गठन किया और तेजी के साथ उनकी पार्टी को उत्तर प्रदेश में सफलता मिलनी शुरू हुई। फिर यूनाइटेड फ्रंट सरकारों का दौर आया, संयुक्त मोर्चा की सरकारें बनी जिसमें देवेगौड़ा और इंद्र कुमार गुजराल देश में छोटे कार्यकाल के लिए ही सही लेकिन प्रधानमंत्री बने। तो जब एक रीजनल लीडर के तौर पर मुलायम सिंह यादव उभर रहे थे तो वो भी देश में प्रधानमंत्री बनना चाहते थे। उनके नाम को भी सामने लाया गया प्रधानमंत्री पद के लिए और उन्होंने सार्वजनिक रूप से कहा कि उन्नीस सौ छियानवे में लालू प्रसाद यादव ने उनके प्रधानमंत्री बनने के का विरोध किया था, इस तरह की बात उन्होंने कही। तो एक समय ऐसा भी था जब लालू प्रसाद यादव लगातार तीन-तीन बार बिहार से विधानसभा में चुनाव जीत चुके थे और laluyadav और राबड़ी देवी वहां से मुख्यमंत्री बने, तो laluyadav भी सार्वजनिक तौर पर कहने लगे कि मैं देश का प्रधानमंत्री बनना चाहता हूं, प्रधानमंत्री बनने की इच्छा रखना चाहता हूं। तो इस तरह की बातें पहले भी होती रही। अलग-अलग क्षेत्रीय दल जब जब कभी किसी राज्य में सफलता प्राप्त की तो उन्होंने अपनी जो ख्वाहिश है उसका इजहार किया और आज तृणमूल कांग्रेस भी उसी डगर पर चल रही है, लेकिन ये कामयाबी राष्ट्रीय स्तर पर हासिल करना उतना आसान कतई नहीं है। और आम आदमी पार्टी की बात ले लीजिए, आम आदमी पार्टी ने दिल्ली के चुनाव में पहली ही बार सफलता प्राप्त की, फिर लगातार उन्हें तीन बार दिल्ली के विधानसभा चुनाव में सफलता प्राप्त हुई। तो आम आदमी पार्टी भी ये बात कह रही थी कि अब हम देश के अंदर सबसे तेज़ी के साथ फैलने वाली पार्टी है, जो राष्ट्रीय स्तर पर बड़ी तेज़ी के साथ फैल रही है। लेकिन आज उस पार्टी को भी ये लगने लगा है कि कहीं ना कहीं वो जो चाहते हैं राष्ट्रीय स्तर पर फैलना, वो उतना आसान और तुरंत नहीं होने जा रहा, उसके लिए बहुत लंबा समय लगेगा। इसी के चलते हालिया दिनों में आने वाले उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर के आम आदमी पार्टी के नेता और राज्यसभा से सांसद संजय सिंह ने अखिलेश यादव से मुलाकात की है और कहा जा रहा है कि आम आदमी पार्टी और समाजवादी पार्टी के बीच में भी किसी तरह का प्रीपोल अलायंस हो जाएगा। वो भी एक तरह से अब गठबंधन बनाने के लिए मन बना चुके हैं। तो गौर करने वाली बात यह है कि mamtabanerjee तो अपनी पार्टी का विस्तार करना चाहती हैं, लेकिन राष्ट्रीय स्तर पर उभर पाना उतना आसान नहीं है। पहले भी कई नेता इस तरह का प्रयास कर चुके हैं, लेकिन आज बीएसपी की क्या हालत हो रही है। 2014 में एक भी सांसद बीएसपी का लोकसभा में जीत करके नहीं आया था। फिर 2019 में उन्नीस, 2019 में 10 सांसद उनके वहां से जीते उत्तर प्रदेश से, वो भी समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन था, तब जाकर के उन्हें वो सफलता प्राप्त हुई थी। लेकिन अब जो सर्वे आ रहे हैं उसमें भी कहीं ना कहीं बताया जा रहा है कि बहुजन समाज पार्टी को और मेहनत करनी होगी इन चुनाव में अच्छा प्रदर्शन करने के लिए, इस तरह की बातें हो रही हैं। तो अब आप sharadpawar को देख लीजिए, laluyadav बिहार में हैं तो, और nitishkumar मुख्यमंत्री तो कहने को मुख्यमंत्री तो आज हैं, लेकिन उनकी जो संख्या विधानसभा में बिहार में है वो भारतीय जनता पार्टी से बहुत ज़्यादा कम है। भाजपा की वजह से वो मुख्यमंत्री बने हुए हैं। तो ये सभी चीज़ें आज देखने के काबिल है। समाजवादी पार्टी जिनके केवल 5 सांसद हैं आज लोकसभा के अंदर, एक समय था वो चाहते थे कि उनकी पार्टी से प्रधानमंत्री हो, और आज तृणमूल कांग्रेस भी इसी तरह की ख्वाहिश किए हुए हैं, लेकिन राष्ट्रीय स्तर पर उभरना एक बहुत कठिन रास्ता है, उतना आसान कतई नहीं है।